ऑन के अलो गयई जो और के बारे में हमें स्वेक्शK को सब्सक्ति था, नम्बरयों ऑफ और आप उफ ओज era, पर मोलड के चार टर्म थेखल अल्पा लाइकाल बीटा लाइकाल ग्लाइकाल अल्पा लाइकाल वाण्टी ओता लाइकल ओस्ताइश नम्बर ऑंथा लाइकल जिसमें वेस्ट सी जामपल ग्लिजराल होता है उसके बाद पाली हाइडिक एलकॉल में आप लोग पढ़े आपका जो है सर्वी टाल और मैनी टाल ग्लुकोज और फ्रक्टोस के बारे में भी हम इंट्रोड़क्शन कराएं इसमें पांच ओयस समूग होता है पांच ओयस समूग के साथ अगर एलडिहाइड है तो वो कलाएगा ग्लुकोज और पांच ओयस समूग के साथ खीटोन है तो वो कलाएगा फ्रक्टोस यादि ग्लुकोस फ्रक्टोस को भी हम आपका एलकॉल में पाली हाइडिक एलकॉल मां सकते हैं दूसरा क्लासिफिकेशन आम लोग पड़े बैलेंसी अब कार्बन कार्बन की बैलेंसी के आधार पे तीन प्रकार वन डिग्री एलकोहल जिसको हम प्रात्मी के एलकोहल बोलेंगे टू डिग्री एलकोहल जिसको दूतियक एलकोहल बोलेंगे और 3 degree alcohol, 3-3 alcohol इसके बास सारी balance ही complete होने से 4 degree possible नहीं है आज हम तीसरा classification बताएंगे hydrocarbon के आदार पे जैसा कि जानते हैं जड़ली hydrocarbon दो प्रकार के होते हैं saturated यानि single bonded और बूसरा वक्ता unsaturated तो alcohol में जो तीसरा classification है उसके भी दो प्रकार है saturated hydrocarbon के साथ alcohol, saturated alcohol और unsaturated hydrocarbon के साथ alcohol unsaturated alcohol जैसे saturated में लेते हैं सबको CH3OH जिसको बोलेंगे methyl alcohol यह saturated है दूसरे नमबर पे आता है CH3, CH2OH इसको भी हम saturated alcohol ही बोलेंगे पहले कारा में methyl alcohol, methanol, ethyl alcohol, ethanol इसमें देख रहें कारपर की जितनी भी balance यह सब single bonded है इसलिए यह दोनों saturated alcohol है unsaturated में चलेगे unsaturated में CH2, double bond CH, free balance के साथ OH और दूसरा ही क्यामपड हम लेते हैं CH2, double bond CH, CH2OH इन दोनों ही क्यामपड पे देख रहें कि carbon double carbon है तो double यारी unsaturated, तो दोनों के दोनों unsaturated alcohol है जिसमें पहला है vinyl alcohol ठीक, और दूसरा जो है elile alcohol नार्मली इसको हिंदी में हम पढ़ते हैं viril alcohol और इसको हम बोलते हैं allil alcohol तो vinyl और elile है क्या यह आगे की class में बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा तो नार्मली इसको आप समझे लिए CS4 को हम बोलते हैं methane अगर methane से एक hydrogen हम निकाल दे तो जो free balance बनेगी उसको हम बोलते हैं methane और अगर इससे एक hydrogen निकाल दे तो जो free balance के साथ ग्रूप होगा उसको कहेंगे methylene तो यह आपको methylene नार्मली इसको methylene भी पढ़ते हैं यह आपको methylene ग्रूप होगया methane से एक hydrogen निकालेगा तो methylene फिर इससे एक hydrogen निकालेगा तो methylene इसी तरह से CH2 double bond CH2 यह आपका ethene है अब ethene है इसका common name ethylene होता है ethylene के बारे में आपको जानते होंगे ethylene का आज करितिम रूप से पलो को पकाने में इस gas का सबसे ज़्यादा प्रेयों किया जाता है ethylene से अगर एक hydrogen निकाल दे तो इसकी valency free हो जाती है और बनता है free valency CH CS2 इसी को हम करते है विनाइल ग्रूप यही आपको विनाइल ग्रूप है और अगर इसकी valency chlorine पूरा करें तो विनाइल प्लोराइड है जो आगे polymerization में PVC के नाम से जाना जाता है polyvinyl chloride तो अगर इस vinyl chloride का polymerization करा दें तो यह आपका बनता है PVC polyvinyl chloride जिसका आप वह देनी given में उप्योग पड़े होंगे हाँ दूसरे नमबर पर यहाँ CH2 double bond CH CH3 यह आपका तीन कारवर है तो प्रो और double bond है तो की प्रोपीन तो प्रोपीन से अगर एक hydrogen निकालेंगे तो free balance हो जाएगी CH2 CH double bond CH2 इसी को हम बोलते हैं Allyl group तो यह आपका क्यों हो गया विलाइल ग्रूप हो गया और यह आपका एलिल ग्रूप हो गया यादि आपने clear कर लिया कि अल्कॉल का जो थर्ड क्लासिफिकेशन है hydrocarbon की आधार पे generally वो दो प्रकार क्योंगे saturated और unsaturated saturated का मतलब carbon की balance सब single banded हो और unsaturated का मतलब हो क्या double banded हो या triple banded हो saturated में आपने दो best example लिया methyl alcohol और ethyl alcohol unsaturated में आपने दो लिया vinyl alcohol और allyl alcohol तो vinyl group कैसे प्राफ्थ होगा और allyl group कैसे प्राफ्थ होगा इसका हमने यह discuss करा लिया note करना चाहाए तो आप लोग इसको note कर लिजिए देखे अब हमने आप लोग को allyl fatical alcohol का classification कर दिया allyl fatical alcohol के जनरली इन classification आप पढ़ लिए number of OH की आधार पर यह चार प्रकार के होंगे monohydrical alcohol dihydrical alcohol trihydrical alcohol और polyhydrical alcohol monohydrical alcohol में दो best example आपने पढ़ा methyl alcohol, ethyl alcohol dihydrical alcohol में आपने पढ़ा glycal जिसके तीन प्रकार होगे alpha glycal, one two position beta glycal, one three position gamma glycal, one four position फिर trihydrical alcohol में आपने पढ़ा glycerol और polyhydrical alcohol में servital, manita और इसमें हमने glucose और fructose के बारे में यह बताया glucose और fructose दोनों के molecular formulae सेम है molecular weight भी सेम है तो हम glucose और fructose को कैसे पाचानेंगे हमने यह पहले lecture में आप लोग क्लियर करा दिया कि polyhydrical alcohol में पांच अगर ओयस समून के साथ LDH group हो तो वह है glucose और पांच ओयस समून के साथ ketone group है तो वह है आपका fructose अब देखिए यहां आप क्लियर करेंगे कि जो एलिफाइटिक एल्कुहल है उसका नाम कैसे करेंगे तो एलिफाइटिक एल्कुहल के नाम करने के तीन मैथर्ड है यह अगली आपको दो मैथर्ड का नाम सुनते है IUPAC और एक होता है आपका पहला सामान या निडर्टक पत्दति इसको कहते आपको याद करना होगा इसका कोई रूल रिप्लेशन बहुत आपका दोग क्यार्वास नहीं है common name में आपका जैसे suppose that एक कार्वन का अगर एल्कुहल है CH3OH तो यह आपका मेथिल एल्कुहल है जो मेथिलिट की स्ट्रीट के नाम से जाना जाता है लगडी का भंजक आस्वन करते हैं तो उससे एक लिप्ड प्राप्त होता है पायरोगलीनियस अंग तो पायरोगलीनियस जो अंग है उसमें मेथिल एल्कुहल पाय जाता है दूसरे नमबर पे है C2H5OH यह है एथिनलफोर जो गन्य के रस्त में पाय जाता है तीजरा जैसे CH2OH यह आपका गलाइकाल है यह गलाइकाल इसका कामन निम है शौधा एज़ांपल जैसे लेरें CH2OH CH2OH यह आपका जो है इसराल है जो ट्राइऑड्रिक एक और 거야 यह ही कामनी में तो फहले का नाम क्या हो गया मेथिल एल्कॉहल दूसरे का नाम है एथिल एल्कॉहल तीसरे का नाम है गलाइकाल और चोथे का नाम है वह हो आपका लिसराल है ठीक अब जलतें कार्विनाल सिस्टम यह कार्विनाल सिस्टम क्या है तो एलकोहल के नामकरण का जो दूसरा मेतर है वो कार्विनाल सिस्टम है कार्विनाल सिस्टम है क्या कार्वन की बैलन्सी होती है चा एक बैलन्सी ओयस से जुड़ा हो तो उसको हम बोलेंगे एल्कोहल, मतलब यह पूरा आपका हो गया एल्कोहल, ठीक, अब एल्कोहल के बाद जो तीन बैलेंसी बची है, अगर वो तीनों के तीनों हाइड्रोजन से बांडेड हो, कोई कारवन अत्रिक्त नहों, तब इसी को हम पढ़ते हैं कार्बीनाल, ठीक, यानि जो मेथील एल्को मेथील, और इसी कार्बीनाल के तृष्ट नहों जो सबते हैं, अब दिक्त yap कार्बीनाल के तृष्ट यह और हम सी जोन जो जो तो ए से कनारव कार्बन और ओयर्च यह कर लाएगा कार्बिना अब कार्बिनाल क्या है मेथिल मेथिल दो बार आ गया तो आपको डाई मेथिल कार्बिना इसका नाम हो जाएगा डाई मेथिल कार्बिना और देखिए सी एच थरी, सी टू यश फाही यहाँ को यश है और यह ओ यह तो यह कार्बिनाल हो गहाँ, कार्बं ओ-ओ-ध फॉड़ेगा तो इसको हम बोलेंगे कार्बिनाल, अब कार्बिनाल क्या तरिक्त क्या है? में थिल और एथिल तो अलग इला तो दो अलग तो अलग ग्रूप इसटरेक त्री यह ग्या वग्या आपकार्ड कार्भिनाव सिस्टम निया आपका हो गया कार्भिनाव में लstoneकी सायड चेह एक रचीन हे प्र oralAL safetyぎ दली ही आटमें पहले एथ लाएंगा एथ डैमेथिल दोवर में दील हे एधिल डैमेथिस के नामसर कhand वेच्छ कुस्टे अवाला मेथिल कार्विनाल नस दूसरा डाई Alien इसको आप कर लिजी इसको नोट करनेंगे कि इसको नोट करते चली आप लूगए मेंकुर.'s और आप चैनल जब ओपेन करेंगे तो उसके नीचे सस्क्राइब का बटन है सस्क्राइब के बटन को आप दबाईए कि जब भी मैं नया वीडियो प्रोवाइड करूंगा तो आटोमेटिक आपको मैसेज मिल जाएगा कि नहीं सब कोई नया वीडियो अप्लोड किये हैं तो स तेंसे उलंड है सूर्ण कर लिएंगे अब जलते हैं आयोट्यद कर दिया है कि इसने स्थिक्ष का हम यूज करेंगे इसमें जो ल hisी करते हैं अब यह झो यह तक या और लहाई को आसके सबार इसा चिए कि footprint